अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? और आज तो आपको मेरी आवाज़ से ही पता चल रहा होगा कि आज मैं बहुत खुश हूँ। आगे बताऊंगी भाई मैं क्यों इतनी खुश हूँ। ये लीजिए, आज के जो व्लॉग की शुरुआत है ना, ये हम कर रहे हैं नाइशू की वीडियो से, क्योंकि इतना टाइम हो गया था कि नाइशू की कोई वीडियो मैंने शेयर नहीं की, क्योंकि इतना टाइम हो गया कि मैंने व्लॉग ही नहीं शेयर किया भाई, ये तो होना ही था फिर, ठीक है। ये नाइशू दही खा रही थी और बड़े ही शौक़ से, और इतना अरसा हो गया ना इसने दही खाना छोड़ा हुआ था, तो फिर आज खा रही थी, तो फिर बस जब तक ये खाती रही तब तक मेरी अम्मी इसको खिलाती रही। और ये जो इसके कपड़े हैं ना, ये अम्मी के साथ एक टीचर है, उन्होंने इसको सिलाई करवा के दिए हैं किसी से, और ये इसको बहुत सूट करते हैं। मुझे ये कपड़े इसके बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इसकी फ़्रॉक्स होती हैं तकरीबन, और ये इसमें जो है ना इसकी ऐसे शर्ट और पजामा इस तरह का था। ये आज ही झूला हम लेके आए थे इसके लिए, और बहुत ज़्यादा खुश थी ये झूले में। अच्छा, मैं आज इसलिए बहुत ज़्यादा खुश हूँ ना क्योंकि आज मौसम अच्छा था भाई। क्यों इतने हैरान हो रहे हो, मौसम अच्छा था, ठीक है। और आज सुबह से इतना मज़े का मौसम बना हुआ था, लेकिन सुबह हम लोग गए थे ईसा खैल, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा काम था। और अभी जब असर टाइम हुआ ना, यानी ये साढ़े चार इस तरह ना, तो इतना मज़े का मौसम बन गया, थोड़ी थोड़ी बूंदें और हवा और इस तरह का मौसम था। तो वैसे मेरे हस्बैंड का दिल था पहाड़ों पे जाने का, और लेकिन टाइम इस तरह था, मतलब साढ़े चार इस तरह ना, तो फिर वो तो टाइम था नहीं जाने का, तो फिर हम लोग इस तरफ निकल आए। ये मकड़वाल का एरिया है, लेकिन मकड़वाल से ज़रा और साइड पे चले जाओ तो ये वो एरिया है। अब मैं और साइड का क्या नाम लूँ मुझे समझ भी नहीं आ रही। खैर, ये देखें पहाड़ों से कितने मज़े के ये तो बादल निकल निकल के जा रहे हैं ना, उड़ उड़ के, ये इतने खूबसूरत लग रहे थे। और थोड़ी थोड़ी बूंदें थी, तेज़ तेज़ हवा थी, ठंडी ठंडी हवा थी। मैं हंस रही थी कि कहीं पे एसी जो है ना वो छब्बीस पे चला हुआ था और कहीं पे एसी जो है वो सोलह पे चला हुआ था। तो आप लोगों को समझ आ ही गई होगी, मतलब कहीं पे हवा एसी वा, वाली की तरह ठंडी थी, लेकिन जब एसी को छब्बीस पे चला दो ना तो वैसे ठंडी थी, और कहीं पे एसी वाले की तरह ठंडी थी, लेकिन एसी को सोलह पे चला दो तो ऐसी ठंडी थी। तो ये देखिए कितना मज़े का यानी ये मौसम हो रहा था। बारिश तो नहीं हुई वैसे, लेकिन यानी ऐसी बूंदाबांदी थोड़ी सी, और वो जो है ठंडी ठंडी हवा, तो उसी में ही बंदे का मूड जो है ना वो इतना अच्छा हो जाता है। अल्लाह इंशाअल्लाह करम करेंगे, बारिश भी हो जाएगी।
ये जी हम लोग बस जा ही जा रहे थे। हम लोग मतलब ऐसे ही लॉन्ग ड्राइव कह लो करते रहे, ठीक है। मैंने सोचा कि जब हम कर ही रहे हैं तो फिर मैं आपको अपना एरिया भी दिखाऊं कि हमारा गांव किस तरह का है। ये माल्टों का बाग था, लेकिन मुझे लगता है कि कामयाब बाग नहीं था क्योंकि ये जो है ना इतने हरे भरे से नहीं थे। आपको नज़र आ भी रहा होगा ना, मतलब इतनी कोई ग्रीनरी नहीं थी इसके ऊपर, शायद कोई बीमारी लगी होगी बेचारों को, अल्लाह इनको सेहत दे वैसे। और वैसे मेरी सिस्टर मेरे सामने बैठी है और मेरी बातों पे हंसी जा रही है, हंसी जा रही है और अपनी हंसी को कंट्रोल करने की नाकाम तरीन कोशिश कर रही है। चल ਛੱਡ ਪਰਾਂ, ਛੱਡੋ ਉਹਨੂੰ, ठीक है ना, मेरी बातें सुने बस आप। अच्छा, और हम लोग इस तरफ गए, रोड पे जाते गए जाते गए जाते गए जाते गए और मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि यही रोड ना एक और साइड पे हमने जाना था उस तरफ जाएगी, लेकिन फिर जब हम बहुत आगे चले गए फिर समझ आ गई कि नहीं इसी से हमें वापस मुड़ना पड़ेगा, ये रोड उस तरफ जाके नहीं घूमती। और यहाँ पे जो था ना तकरीबन थ्रू आउट जो एरिया था इधर वो था क्या कहते हैं मूंग दाल के जो है ना वो काश्त हुई हुई थी, यानी इस मौसम में मूंग की दाल काश्त की जाती है। और आगे जो है ना किसी मेरे ख्याल में मैंने एक क्लिप रिकॉर्ड किया था जिसके अंदर मैंने दिखाया था कि मूंग की दाल का पौधा किस तरह का होता है और वो किस तरह की लगती होती है, क्योंकि जो शहरों में रहते होते हैं उनको ज़्यादातर लोगों को नहीं भी पता होता कि ये इसका किस तरह का पौधा होता है। यहाँ पे फिर हम लोग आगे जब गए थे ना थोड़ा, तो वहाँ पे हम लोग रुके भी थे। इतने मज़े की तेज़ वाली हवा चल रही थी, क्योंकि वैसे भी ये थोड़ी बहुत जो बूंदाबांदी हुई थी ना तो उससे क्या हुआ था कि मिट्टी तो बैठ चुकी थी, यानी कि मिट्टी नहीं उड़ रही थी, लेकिन हवा तेज़ तेज़ चल रही थी और बूंदें लग रही थी। तो फिर आप लोग सोच ही सकते हैं कि किस तरह का मौसम होगा। वैसे मेरे ख्याल में रावलपिंडी, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, कराची का वैसे मुझे कंफर्म नहीं है, बारिश हुई है इन तरफ ना ज़्यादा, लेकिन यहाँ पे अभी ऐसे बारिश तो नहीं हुई, लेकिन आप लोग दुआ करें कि यहाँ पे भी हो जाए। और ये देखिए यहाँ पे हम लोग रुक के खड़े हो गए थे, इतनी तेज़ इधर हवा चल रही थी, इतना मज़ा आ रहा था। उधर देखें दूर जो है ना वो ट्रैक्टर चल रहा है और प्योर गांव वाला जो माहौल होता है ना देसी, वो था ये। ठीक है, तो जी हम गांव में रहते हैं तो हम तो आदी होते हैं इस माहौल के, और जो शहरों में रहते हैं उनको I think ये माहौल नया नया लगता होगा, क्योंकि शहर वाले जो होते हैं ना वो बेचारे मतलब चाहते होते हैं कि कहीं थोड़ा सा अरसा जो है ना वो किसी गांव के प्योर माहौल में भी गुजारा जाए। जिनके पीछे कुछ होते हैं तो वो तो जाते रहते हैं, जिनके नहीं होते तो ऐसे वीडियोस में एंजॉय कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बना दी है। चलो जी इंजॉय कर लो।
ये यहाँ पे भी मूंग की दाल ही काश्त हुई हुई थी सारी। मतलब अभी ये जो टाइम चल रहा है ना तो आपको हर एक ज़मीन में ना मूंग की दाल ही नज़र आएगी काश्त हुई हुई। और हमारे यहाँ गंदम, कपास, बाजरा, चना और मकई और मूंग की दाल और हाँ यही सब, ये सब काश्त होता है यहाँ पे। और अपने अपने टाइम की मतलब फ़सलें होती हैं, जिस जिस टाइम के मुताबिक अपने अपने टाइम के मुताबिक चलती होती हैं। तो अभी जो है ना जी ये हाँ और सरसों ये भी काश्त की जाती है वैसे। तो अभी ये टाइम मूंग की दाल का है तो इस टाइम पे मूंग की दाल काश्त हुई हुई है यहाँ पे और हर एक ज़मीन में नज़र आती है। ये जी अंगूर का बाग़ था। अब ये देखिए आगे झाड़ियाँ पड़ी हुई हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि मैं इनमें अपने आप को ज़ख्मी शख्मी करके तो आगे जा नहीं सकती थी, लेकिन यहीं से ही मैंने आपके लिए जो है ना वो व्यू कैप्चर किया था। ये जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है ना, ये बड़ी सी ज़मीन थी और इसमें ये सब बस अंगूर ही अंगूर लगे हुए हैं। मे बी इनके ऊपर अंगूर लगे भी हों, लेकिन वो क्योंकि नीचे की तरफ होंगे और अभी ग्रीन होंगे तो वो तो नहीं नज़र आ सके। और लेकिन मैंने ये दिखा दिया कि देखो कितना बड़ा बाग़ था माशाल्लाह से, अल्लाह इनको नसीब करें। और मैंने जो है ना वो इसको करीब भी करने की कोशिश की कि शायद कहीं से कोई अंगूर नज़र आ जाए इसके अंदर, लेकिन अंगूर खट्टे हैं भाई, मुझे नहीं नज़र आए, ठीक है। और पीछे जो है ना वो थोड़े करीबी एक शॉप थी, उस पर लोग भी थे। एक तरफ से थोड़ा रास्ता बनता था, लेकिन फिर मुझे था कि ऐसे ना हो कि अलाउ ही ना हो भाई, बिस्ती शिस्ती ना हो जाए, तो फिर मैं दूर से ही खड़ी रही। ये देखें, ये इस तरह के पौधे होते हैं उसके मूंग की दाल के। और पहले तो ऊंचे ऊंचे होते थे, पता नहीं अभी ये छुटकू छुटकू हैं, ज़मीन पे नज़र नहीं आते, लेकिन इन्होंने जो है ना वो देखें इनके ऊपर इनकी जो दाल है वो हो भी गई है। यानी ये देखें ना इतने छोटू छोटू हैं। पहले जिस टाइम पे हम उगाते होते थे ना तो उस टाइम पे ज़रा ऊंचे ऊंचे से इसके पौधे होते थे, थोड़ी झाड़ियों टाइप के। और अभी तो ये बहुत छोटू छोटू से पौधे थे। और ये देखें जिधर तक नज़रें जा रही हैं उधर तक बस मूंग की दाल है, दरमियान में ये भूसा है उसके, मतलब आ, ये गांव का में जो भूसा स्टोर किया जाता है, ज़ाहिर सी बात है जिनकी ज़मीनें होती हैं उनकी गंदम होती है, गंदम तो जो अपनी रखनी होती है अपनी रख लेते हैं, जो बेचनी होती है बेच देते हैं। लेकिन इतना सारा भूसा होता है तो जिनके जानवर होते हैं उन्होंने अपने लिए रखनी भी होती है भूसा, तो फिर वो इस तरह से ना उनके ऐसे बना के ना पेंटागोनल शेप टाइप, तो वो वैसे उसको स्टोर कर देते हैं।
वैसे इस क्लिप को आना चाहिए था स्टार्ट में, लेकिन ये आ गया है एंड में। चलो तो अनु की पता कि ये स्टार्ट का क्लिप है, मैं ही बता रही हूँ ना। ये क्या था कि हम लोग जी जा रहे हैं तो ट्रक शरीफ हमारे आगे आ गया, ठीक है। और ट्रक शरीफ तो आपको पता है कि जब आगे आ जाए तो फिर आप लोग सोचिए भी ना कि आप लोग इससे आगे जा सकते हैं। फिर बस ट्रक शरीफ जिधर तक उसका रास्ता लिखे वो आपके आगे ही जाएगा। तो चलो खैर हो, वो भी गुजर गया। ये अमरूद का बाग़ था और ये छोटा सा बाग़ था, इतना बड़ा सारा बाग़ नहीं था। पूरा मैं आपके लिए कैप्चर नहीं कर सकी क्योंकि यहाँ पे भी एक शॉप थी और उस शॉप पे था बहुत सारा रश, ठीक है। तो मैं उस तरफ से नहीं गई, मैं इस तरफ से आई और मतलब ये थोड़ा अंदर की साइड थी। और यहाँ से मैंने जो है ना देखिए इन्होंने बहुत सारे अमरूद पकड़े हुए हैं और यहाँ के अमरूद मैं एक दफ़ा खा भी चुकी हूँ, बहुत मज़े के वैसे इधर के अमरूद होते हैं। और ये दो साइड पे था, मतलब इधर था, ये देखें ये इधर रोड है और ये इस तरफ भी है। और इस तरफ जो है ना इधर थोड़े फूल थे और कुछ अमरूद के जो है ना वो दरख्त थे। और इस तरह से एक ये जो है वो छोटा भी नहीं कहूँगी, बड़ा भी नहीं कहूँगी, दरमियाने साइज़ का बाग कहूँगी। अब सही है भाई, अब मैंने ठीक बात की है, वेरी गुड वेरी गुड। ये सफ़ेद फूल लगे हुए हैं, पीछे पिंक लगे हुए थे, इधर रेड लगा हुआ है। मैंने सोचा आपको जो है ना फूलों के कलर भी बता दूं। देखो मुझे भी कलर्स के नाम आते हैं, वाह वाह वाह, वेरी गुड। और इधर मेरी जो सिस्टर है ना उसकी हंसी निकली जा रही है बेचारी की, लेकिन वो कोशिश कर रही है कि उसकी आवाज़ ना निकले ताकि वॉइस ओवर में उसकी खूबसूरत सुरीली आवाज़ शामिल ना हो जाए। तो चलो फिर तुम तशरीफ़ ले जाओ, ऐसे ना हो तुम्हारी सुरीली आवाज़ शामिल हो गई तो फिर लोग बेचारे क्या करेंगे। ये इधर पिंक थे, लेकिन पता नहीं मोबाइल को क्या ही हो गया था ना कि वो इसको वाइट ही दिखा रहा था, वाइटिश पिंक दिखा रहा था, सही वाला पिंक नहीं नहीं दिखा था, लेकिन ये सही पिंक थे। और यहाँ पे भी ये डिफरेंट कलर्स के फूल नहीं होते, लेकिन इधर भी मोबाइल को कोई पता नहीं मौत ही पड़ गई थी। चलो खैर है, पता तो आपको चल गया ना कि इधर फूल भी थे। ये देखिए इतना यानी मज़े का था ना, ऐसे इसके अंदर मेरा जाने का दिल कर रहा था, लेकिन फिर मुझे डर लग रहा था कि ऐसे ना हो कि जिसके हो वो ये समझे कि ये तो जो है ना इधर अमरूद चोरी करने आई है, है ना। और तो फिर इसीलिए जो है ना मैं इसके अंदर नहीं गई। लेकिन फिर बस मैं इधर ही खड़े होके ना मैंने इधर से और उधर से कैमरा घुमा घुमा के घुमा घुमा के ना मैंने सब व्यूज़ कैप्चर कर लिए। I hope कि आज का जो व्लॉग है वो आप लोगों को पसंद आया होगा, और पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।